Hello friends, welcome to examhelplogger study channel. और आज हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना डे थ्री english. और आज जो हम english speaking करने वाले हैं, ऐसे सेंटेंस की english हम सीखने वाले हैं जिनमें आता है किया करते थे, यानी कि ऐसे सेंटेंसेस जिसमें हमारी कोई पास्ट की हैबिट शो होती है, यानी कि कोई भी काम, ऐसे काम जो कि हम पास्ट में किया करते थे, हमारी आदत थी वो करना। जैसे कि मैं दूध पिया करता था, तुम क्रिकेट खेला करते थे, वह गाना गाया करती थी, वह डांस किया करता था। तो ये सारे सेंटेंस ऐसे हैं जिसमें कि ऐसा शो हो रहा है कि पास्ट में कोई, पहले भूतकाल में कोई भी काम जो है वो किए जाते रहे थे, तो वो पास्ट की हमारी हैबिट शो कर रहा है कि अक्सर हम वो काम किया करते थे, बट अब वो काम नॉर्मली छूट गए हैं। तो ऐसे जितने भी सेंटेंस हम बोलते हैं, हम अपने दोस्तों से बात कर रहे होते हैं, हम किसी से भी बात कर रहे होते हैं, हम बोलते हैं अरे यार मैं तो बहुत अच्छा था, मैं तो अच्छी रनिंग किया करता था, मैं तो बहुत तेज़ दौड़ा करता था, और मैं तो स्कूल जाया करता था, मैं तो ये किया करता था, वो किया करता था। तो ऐसे तमाम तरीके के सेंटेंस में हमें क्या करना है जिसमें पास्ट हैबिट शो होती है, उसमें हमें आज सीखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि सिंगुलर किसे बोलते हैं। जितने भी हमारे प्रोनाउन हैं, जैसे कि ही, शी, इट, या फिर नाउन किसी का नाम, या फिर कोई एनिमल, दिस, दैट, तो ये सारे के सारे क्या बोले जाते हैं, सिंगुलर की कैटेगरी में आते हैं, मतलब एक वचन की कैटेगरी में, में आते हैं। प्लूरल जो होता है वो क्या होता है, वी, दे और अदर कोई भी प्लूरल है, जैसे कि पीपल यानी कि लोग, जब हम बोलते हैं कि वे लोग, अच्छा जब हम बोलते हैं जैसे कि चिल्ड्रन, बच्चे, तो ये सारे के सारे प्लूरल की कैटेगरी में आते हैं। चलिए थोड़ा देख लेते हैं इन प्रोनाउन की जो है english क्या होती है। जैसे मैं की अगर बात करें तो हम उसको english में क्या बोलते हैं, आई। तुमको क्या बोलते हैं, यू। वह को, अगर लड़के की बात हो रही है, यहाँ पर बॉय की बात हो रही है, तो उसे क्या बोलेंगे, ही। वह अगर गर्ल, लड़की की बात हो रही है तो उसे english में, अंग्रेजी में क्या बोलेंगे, शी। वे या उनके, इसकी बात हो रही है तो अंग्रेजी में क्या बोलेंगे, दे। हम, हमारी बात हो रही है तो वी। और यह या उसके, या कोई भी ऐसी वस्तु है, वस्तुओं की बात हो रही है, किसी भी वस्तु की बात हो रही है तो हम क्या बोलते हैं उसे, इट। या फिर किसी जानवर की बात हो रही है तो उसे भी इट बोलते हैं हम। चलिए बता दूं मैं आपको, जितने भी स्टूडेंट्स ऐसे हैं, वैसे तो अच्छा रहेगा आज डे थ्री की क्लास है हमारी, तो जितने भी स्टूडेंट्स नए जुड़े हैं उन्हें मैं बता दूं कि आप day-1 की वीडियो जो है और डे टू की वीडियो जो है वो एक बार ज़रूर जाकर देख लीजिए, सो दैट आपके जो बेसिक्स उसमें करवाए गए हैं वो आपके क्लियर हो जाएं। चलिए अब हमें क्या देखना है, अब हमें ये देखना है कि जो हमारा सेंटेंस फॉर्मेशन होता है, जब हम सेंटेंस नया फॉर्म करते हैं तो उसके अंदर हम किस तरीके से सेंटेंस को बनाते हैं। तो सबसे पहले आता है सब्जेक्ट, यानी कि कर्ता, कोई भी इस काम को कर रहा है, जैसे कि आई या फिर राम या फिर ही या फिर शी, तो ये सारे के सारे क्या होते हैं, कर्ता, यानी कि ये काम को करते हैं। वर्ब यानी कि क्रिया, जो काम किया जा रहा है, जैसे कि नहाया जा रहा है तो बाथ, ठीक है, खेला जा रहा है तो प्ले। तो ये सारी की सारी क्या होती हैं, क्रियाएं होती हैं। ऑब्जेक्ट यानी कि जिसको किया जा रहा है, जैसे कि खेला जा रहा है किसको, फुटबॉल को, ठीक है। तो ये क्या हो गई, ऑब्जेक्ट हो गए। जैसे कि एक सेंटेंस है आपका, एग्जाम्पल के तौर पे आई राइट अ लेटर, यानी कि आई जो हो गया इसमें क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। तो सब स्टार्टिंग में क्या लगता है, सब्जेक्ट लगता है, यानी कि सेंटेंस की जब हम शुरुआत करते हैं तो हमें सब्जेक्ट लगाना पड़ता है। उसके बाद क्या आ जाती है, क्रिया। क्रिया क्या है अब इसमें, राइट। राइट यानी कि लिखना, पत्र को लिखना। तो क्रिया क्या हो गई इसमें, काम क्या हो गया, लिखना। और लेटर क्या है इसमें, ऑब्जेक्ट है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, ऑब्जेक्ट बोलेंगे। तो ये अंत में आया। चलिए आज का हमारा टॉपिक क्या है, जो काम हम किया करते थे, यानी कि जो सेंटेंस ऐसे बताते हैं जो काम पास्ट में हुआ करते थे, वो काम हमें यहाँ पर सीखने हैं, जो कि हमारी पास्ट की हैबिट को, पुरानी आदतों को, पुरानी आदतों को बताते हैं, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या यूज़ करना है सेंटेंस में, उसके लिए हमें यूज़ करना है यूज टू। ध्यान रहेगा क्या यूज़ करना है, यूज टू। अच्छा, इसमें कोई भी ऐसा रूल नहीं है, हमें सबके साथ यूज टू लगाना है। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है ये और बहुत ही अच्छे सेंटेंस बनते हैं इससे, और हम अक्सर अपनी नॉर्मल लाइफ में इसका बहुत ज़्यादा उपयोग करते हैं। देखिए कैसे, अगर कोई भी सिंगुलर हो यानी कि ही she it आए तो भी यूज टू लगा दो, अगर प्लूरल आए तो भी क्या लगा दो, यूज टू लगा दो, और अगर आई और यू की बात हो तो भी क्या लगाना है, यूज टू लगाना है। कुछ ज़्यादा इसमें देखना नहीं है। चलिए दोस्तों, पहला सेंटेंस आपके सामने है, हम गांव जाया करते थे, हम गांव जाया करते थे। तो इसका बनाइए, देखिए हम की english क्या होगी, हम की अंग्रेजी क्या होती है, वी। वी यानी कि हम, हम जाया करते थे, जाया करने की यानी कि पहले पास्ट की हैबिट दिखा रहा है, यानी कि ये काम पास्ट में किया करते थे, तो इसके लिए क्या लगाओगे, यूज टू लगाओगे। तो यूज टू लगा दिया। वी यूज टू, हमें कुछ नहीं देखना, हमें कुछ नहीं देखना कि वी है, ही है, कुछ भी है, हमें यूज टू लगाना है उसके आगे बस। वी, बस हमें ये चेक करना है कि ये सेंटेंस हमारा पास्ट की हैबिट को बना रहा है या नहीं बना रहा है, यानी कि ये सेंटेंस क्या हमारा पास्ट की हैबिट को शो कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। अगर ये सेंटेंस हमारा पास्ट की किसी हैबिट को बता रहा है, जैसे कि ये सेंटेंस बता रहा है कि ये हम, ये हम काम किया करते थे, तो हम यूज टू लगाएंगे। We use to go to village, we use to go to village. गांव की अंग्रेजी क्या होती है, विलेज। तो we use to go to village यानी कि हम गांव जाया करते थे। चलिए अगला सेंटेंस देखते हैं, मैं क्रिकेट खेला करता था, मैं क्रिकेट खेला करता था। तो इसकी english बनाइए, देखिए क्या होगा, I use to play cricket, मैं क्रिकेट खेला करता था, I use to play cricket. वह गाना गाया करती थी, she use to sing a song. गाने की अंग्रेजी क्या होती है, सॉन्ग, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, खेला, खेलना जो है वो क्रिया है, यानी कि उसकी जो क्रिया है उसकी अंग्रेजी क्या होगी, प्ले। और क्रिकेट की अंग्रेजी क्या होगी, यहाँ पर क्रिकेट ही होगी।
वह गाना गाया करती थी, शी यूज टू गाया गा, गाना गाया करती थी, उसके लिए क्या लगा दिया हमने, यूज टू लगा दिया। और गाने की english क्या होती है, क्रिया क्या है यहाँ पर, सिंग, तो ये क्या है, वर्ब है, यानी कि ये क्रिया है। तो सिंग अ सॉन्ग, सॉन्ग माने गाना, तो she used to sing a song, यानी कि वह गाना गाया करती थी। वे पार्क जाया करते थे, वे पार्क जाया करते थे। वे की अंग्रेजी क्या होगी यहाँ पर, दे। वे की अंग्रेजी दोस्तों क्या होगी यहाँ पर, दे। और यूज टू लगेगा उसके साथ, तो they used to go to park, they used to go to park, वे गांव जाया करते थे, they used to go to park. चलिए आगे यहाँ पर आपके सेंटेंस है, जैसे कि चलिए आगे यहाँ पर आपके सेंटेंस है, they used to go for a walk, they used to go for a walk, यानी कि वे सैर पर जाया करते थे, पास्ट की हैबिट को बता रहा है। She used to do exercise, वह कसरत किया करती थी। वह नाचा करता था, ही यूज टू डांस, वह नाचा करता था, ही यूज टू डांस। तुम दूध पिया करते थे, यू यूज टू ड्रिंक या फिर टेक मिल्क। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने कल बात की थी कि जब भी हम चाय पीने, कॉफ़ी पीने या इस तरीके की बातें करते हैं तो हम वहाँ पर क्या लगाते हैं, हम वहाँ पर टेक का इस्तेमाल करते हैं, ड्रिंक नहीं लगाते हैं। तो आप ड्रिंक जो है उसको नॉर्मली इग्नोर करके चलिएगा। ड्रिंक यहाँ पे अगर आप इग्नोर करेंगे लगाना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ड्रिंक की जगह पर हम क्या लगा देंगे, टेक लगा देंगे। तो हम सेंटेंस क्या बन जाएगा, you use to take milk, तुम दूध पिया करते थे। अब ये सारे सेंटेंस वो हैं जिसमें क्या लगा हुआ है, यूज टू लगा हुआ है। जैसे कि I used to go to gym, मैं जिम जाया करता था, मैं जिम जाया करता था। We used to play in park, हम पार्क में खेला करते थे। They used to cook food, वे खाना पकाया करते थे। Sohan used to watch movies, Sohan movies देखा करता था। अच्छा, अब आपको इसकी प्रैक्टिस कैसे करनी है? सबसे पहले तो ये सवाल यहाँ पर आता है कि प्रैक्टिस इसकी कैसे करें कि ये हमारे दिमाग में आज के बाद छप जाए और इस तरीके से छप जाए कि कभी भी निकले ना। तो आपको क्या करना है, जितने भी ये सेंटेंस हैं इसमें हर सेंटेंस में आपको हर एक प्रोनाउन लगाना है। जैसे कि यहाँ पर सोहन को हटा के आप क्या लगा देंगे, ही, शी, इट, और हर एक प्रोनाउन से आपको क्या बनाना है, यहाँ पर एक सेंटेंस का फॉर्म, एक सेंटेंस फॉर्मेशन करना है, जिससे कि क्या होगा, ये सारे के सारे जो प्रोनाउन हैं, सारे के सारे नाम के साथ आपके यूज टू के साथ आपके दिमाग में एज इट इज़ छप जाएंगे। जब भी आप english बोलेंगे या फिर आप इस तरह का कोई भी सेंटेंस बोलने की कोशिश करेंगे तो आपके मुंह से अपने आप ही ये english में निकल जाएगा। क्यों? क्योंकि आपके दिमाग में वो स्टोर है। चलिए आगे सेंटेंस देखिए। Sohan used to watch movies, Sohan movies देखा करता था। Tina used to study at night, Tina जो है रात को पढ़ा करती थी। Tina used to study at night, Tina रात में पढ़ा करती थी।
Ramesh used to study in the morning. Ramesh सुबह पढ़ा करता था। रमेश सुबह पढ़ा करता था। Ramesh used to study in morning. My mother used to cook halwa. मेरी माता हलवा बनाया करती थी। My mother used to cook halwa. चलिए दोस्तों, लास्ट डे टू में जो हमने पढ़ा था उसकी रिवीजन कर लेते हैं थोड़ी। लास्ट में हमने पढ़ा था, ये सेंटेंस है, आपको आपको चेक करना है क्या ये सारे सेंटेंस ठीक हैं या फिर नहीं है। चलिए देखते हैं। Does she walks daily, does she walks daily. अब देखिए यहाँ पर एस या ई एस का प्रयोग हो चुका है, तो यहाँ पर एस या ई एस का प्रयोग नहीं होगा। यानी कि वर्ब जब, जब एक सेंटेंस में एक ही बार हम वर्ब के साथ एस या ई एस लगाएंगे, और किस सेंटेंस के साथ लगाएंगे, जो वर्ब पहले आ चुकी है सेंटेंस में, जो वर्ब पहले सेंटेंस में आ चुकी है हम उसी के साथ क्या लगाएंगे, एस या ई एस लगाएंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं डू के साथ यहाँ पर ऑलरेडी जब एस या ई एस लग चुका है तो हमें यहाँ पर एस लगाने की कोई ज़रूरत नहीं थी, तो ये सेंटेंस जो है वो गलत है। तो यहाँ पर क्या होना चाहिए था, डज, डज she walks ना होकर यहाँ पे होना चाहिए था does she walk daily, does she walk daily. क्या वह रोज सैर, क्या वह रोज सैर करती है। डू ही प्लेस क्रिकेट. देखिए यहाँ पर भी परेशानी क्या है कि यहाँ पर डू नहीं होना चाहिए था। ही के साथ क्या आएगा, ये प्रश्नवाचक सेंटेंस है, तो ही के साथ क्या आएगा, यहाँ पर डज आएगा। ही के साथ क्या आएगा, सिंगुलर है ही, तो इसके साथ डज आएगा, और यहाँ पे प्लेज नहीं आएगा, सिर्फ प्ले आएगा। She do not play badminton. देखिए फिर यहाँ पर गलती, अभी मैंने आपको बताया कि शी के साथ क्या आएगा, यहाँ पर शी जो है वो सिंगुलर है, और सिंगुलर के साथ क्या आता है, डज आता है, यानी कि डू नहीं आता, तो यहाँ पर डज कर लीजिएगा, यहाँ पे डू को हटा के डज करना है हमें। Ram water the plants, Ram water the plants, फिर वही गलती है। राम जो है वो सिंगुलर है, सिंगुलर के साथ हमें पता है वर्ब के साथ ऐसे ई एस लगता है, तो यहाँ पर हमें क्या लगाना चाहिए था, water the plant. We drink food, we drink food. अच्छा देखिए यहाँ पर बात किसकी हो रही है, खाने की हो रही है। खाने को कभी हम पीते हैं क्या, इसमें क्या बोल रहा है, वी ड्रिंक फूड, हम खाने को पीते हैं, कभी ऐसा होता है? नहीं। तो यहाँ पर क्या आना चाहिए था, वी ईट फूड या फिर वी टेक फूड, इस तरीके से सेंटेंस होना चाहिए था। अगला sentence, does she have a purse, does she have a purse. ये जो सेंटेंस है ये काफ़ी सारे बच्चों को कमेंट बॉक्स में कमेंट भी आए थे, काफ़ी सारे बच्चों की ये परेशानी भी थी कि सर डज के साथ डज के साथ हैव क्यों लग रहा है? क्योंकि शी के साथ तो हैज़ लगना चाहिए, तो यहाँ पर हैव क्यों लगाया गया है? शी के साथ तो हैज़ लगना चाहिए, सेंटेंस होना चाहिए does she has a purse, sentence तो ये होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर हैव क्यों आ रहा है? तो ध्यान दीजिए, जब हमने यहाँ पर बात की कि शी के साथ हम डज लगाते हैं और हैज़ लगाते हैं, अब सेंटेंस में हम दोनों में से एक ही चीज़ लगा पाएंगे, और कौन सी चीज़ लगाएंगे जो पहले है। इन दोनों में देखिए पहले कौन सा है, इन दोनों में पहले कौन सा है। जब भी किसी सिंगुलर की शुरुआत डज के साथ हो, ध्यान दीजिएगा, जब भी किसी सिंगुलर की शुरुआत, जैसे कि ये सिंगुलर है, सिंगुलर में जब भी शुरुआत जो है डज के साथ हो तो बाकी की सारी वर्ब्स जो हैं वो नॉर्मल हो जाती हैं, ठीक है, बाकी की सारी वर्ब्स क्या हो जाएंगी, नॉर्मल हो जाएगी। तो यहाँ पर हैज़ ना लग के हैव हो जाएगा, सिंपल। हमें कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, नॉर्मल हैज़ की जगह पे हमें हैव लगाना है। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी जो डज है वो ऑलरेडी वर्ब को एस या एस दे चुका है, तो हमें यहाँ पर हैज़ के साथ एस लगाने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे सिंपली क्या आएगा, हैव आएगा। इसी तरीके से do I have a bat. अच्छा, यहाँ पर अगर ही होता तो क्या करते, does he have a bat, does he have a bat, ठीक है। तो क्योंकि यहाँ पर भी ही है, ही जो है सिंगुलर है, सिंगुलर के साथ ऑलरेडी जब डज लग चुका है तो यहाँ पर हैज़ नहीं आता, यहाँ पर हैव आता है। अगर यहाँ पर डज नहीं होता तो हम क्या करते, तो ये सेंटेंस फिर ठीक होता। तो हम इसको कैसे बनाते, ही हैज़ अ बैट। अच्छा, इसको ऐसे भी बनाने की ज़रूरत नहीं है, इसको सिंपली कर सकते हैं हम। अगर आपको इसमें फिर भी डाउट है तो सिंपल कर सकते हैं, हैज़ को उठा के पहले ले आइए, प्रश्नवाचक अपने आप बन जाएगा, डू और डज लगाने की आवश्यकता ही नहीं है। तो कैसे बन जाएगा, has he, has he a bat. ऐसे ही इस सेंटेंस में देखिए, यहाँ पर आपको क्या करना है, हैज़ को पहले ले आना है, has she a purse, has she a purse. या तो आप इस तरीके से सेंटेंस को बना लीजिए अगर आपको यहाँ पर परेशानी आती है तो। दोनों ही सेंटेंस ठीक है, does she have a purse भी ठीक है और हैज़ she a purse भी ठीक है। अगला सेंटेंस देखिए, do I have a bat, बिल्कुल ठीक है। आई के साथ क्या लगता है, डू लगता है, और हैव तो जब डू आ गया तो हैव आएगा ही आएगा, ठीक है। तो हैज़ नहीं आएगा यहाँ पर, वैसे भी आई के साथ हैव, हैव ही आता है, हैज़ नहीं आता है। तो I hope ये क्लियर हुआ होगा आपको। अच्छा, अब आज का होमवर्क, काफ़ी सारे बच्चे जो हैं आलस करते हैं। आलस जो है एक सबसे बड़ी वजह है हमें कुछ भी सीखने से रोकती है, तो आप आलस नहीं कीजिएगा। होमवर्क जो है बहुत ईमानदारी से हमें करना है।
आपने जितना भी आज सीखा है क्लास में, कम से कम 10 सेंटेंस कमेंट बॉक्स में कमेंट करने हैं आपको। 10 सेंटेंस सबके साथ बनाने हैं। कैसे? ही के साथ, शी के साथ, इट के साथ, हर एक के साथ एक एक सेंटेंस भी लेकर बना देंगे तो भी काम चल जाएगा, बट होमवर्क ज़रूर कीजिए। तो जल्दी से सेंटेंस बनाइए, कमेंट कीजिए। और ढेर सारे मैंने आपको पहली वीडियो में बनाया था, बताया था रिवीजन करने का तरीका, सो दैट आप कभी ना भूलें। तो वो तो मैंने आपको अनलिमिटेड ऐसा बता रखा है कि बिना पेन और पेपर के आप अनलिमिटेड रिवीजन कर सकते हैं, अनलिमिटेड सेंटेंस बना सकते हैं। और इस तरीके से, इस तरीके से आप काम कर सकते हैं कि कभी भी ये जो आप सीख रहे हैं कभी भी आपके दिमाग से मिटेगा नहीं। ये हमेशा आपके दिमाग में इसी तरीके से, जैसे कि फ़ोन की मेमोरी में कोई भी चीज़ जो है सेव हो जाती है, आपके दिमाग में सेव हो जाएगा और हमेशा आप english में ही बात करेंगे। तो चलिए, ये था आज की क्लास में आज का टॉपिक। कल मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक खुश रहिए और पढ़ते रहिए।